नेक्स्ट क्वेश्चन 2014 का NEET के एग्जाम का सवाल है। It says a balloon with mass m is descending down with an acceleration a where a is less than g. How much mass should be removed from it so that uh, it starts moving up uh, with an acceleration a? So situation ये है कि एक आपका balloon है, uh, उसके ऊपर लेट से कोई F अपथ्रस्ट फोर्स लग रहा है, वो नीचे uh, क्योंकि mg लग रहा है उस वजह से a acceleration से नीचे आ रहा है। अब उस balloon में से कुछ सामान हमने नीचे फेंक दिया सो that हमें वो कितने ये बताना है कितना सामान या कितना मास हम वो उसके बाहर फेंक दें सच that अब वो acceleration जो पहले मान लीजिए दो acceleration था वो दो नीचे था, उसके बजाय अब वही सेम acceleration a ऊपर की तरफ हो जाए। नाउ सिंपल सवाल है, यहाँ पे आपको FBD सही बनाना है, इक्वेशन सही लिखनी है और अपना फाइनल आंसर आ जाएगा। सो let us से ये हमारा balloon है और ये balloon इसके ऊपर एक F हॉट एयर balloon हो सकता है या कोई भी हो सकता है जिसकी वजह से F अपथ्रस्ट फोर्स लग रहा है, नीचे इसके mg लग रहा है और इसका acceleration नीचे की तरफ है। तो इसके लिए इक्वेशन लिख सकते हैं mg, हम इक्वेशन लिख रहे हैं न्यूटन की सेकंड लॉ से हमें पता है कि F net is equal to M A होता है, ये इक्वेशन हम लिख रहे हैं। So M G minus F, एक काम करते हैं इसका वजन पहले एम वन मान लेते हैं जिससे एम वन और एम टू दो मासेज हो जाएंगे, हमें एम टू की वैल्यू बतानी है। So M one G minus F will be equal to M one A, ये आपकी इक्वेशन हो गई पहली इक्वेशन। इसके बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि F will be equal to, ये आपकी पहली इक्वेशन हो गई, इसको थोड़ी देर में यूज़ करेंगे। सेकंड केस में हमने क्या किया, इस वाले में से कुछ सामान लेट से एम टू सामान हमने बाहर फेंक दिया, ऑलराइट। अब इसका जो मास बचा वो हो गया M one minus M two, हमें एम टू की वैल्यू बतानी है कितना होएगा, ऑलराइट। एम टू सामान हमने बाहर फेंक दिया है, इसके ऊपर अपथ्रस्ट फोर्स अभी भी एफ लग रहा है लेकिन अब ये ऊपर की तरफ जा रहा है ए acceleration से और नीचे इसका फोर्स हो गया M one minus M two G, ये आपका नीचे की तरफ फोर्स हो गया बिकॉज उसका मास अब M one minus M two बचा है। तो इस केस में जो हम इक्वेशन लिख सकते हैं, हम इक्वेशन कह सकते हैं F minus M one minus M two G will be equal to M one minus M two A, ये हमारी इक्वेशन नंबर टू हो गई। अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे तो एफ की सुपारी हो जाएगी, एफ उठ जाएगा यहाँ पे और अपने एम टू की वैल्यू आ जानी चाहिए बिकॉज ए और जी के टर्म में हमें आंसर आंसर बताना है। सो, हमने इन दोनों इक्वेशन को ऐड किया, इक्वेशन वन प्लस इक्वेशन टू, इनको जब ऐड किया तो, तो एफ उड़ गया, ये पहली टर्म बची एम वन जी माइनस ये आएगा आपका एम वन जी और ये हो गया प्लस एम टू जी। यहाँ जब ऐड करेंगे तो ये बचेगा एम वन ए, ये वाला plus M one A minus M two A, A हम इसमें से कॉमन लेंगे, यहाँ से M one G M one G cancel हो गया। सो अपना लेफ्ट हैंड साइड बची M two G, right hand side बची twice M one plus M two A. So which implies अपना uh, इसको अगर हम डिवाइड कर दें, नहीं हमें तो एम टू की वैल्यू निकालनी थी, राइट, इसको ऐसे नहीं करके ए कॉमन ना लेके हम इसमें से एम टू को इस तरफ ले आते हैं, ठीक है। सो ये बचा twice M one A plus m two a. अब इस एम टू को इस तरफ ले आते हैं, सो अपना, अ, इक्वेशन बन जाएगी यहाँ पे m two a plus g is equal to twice m one a, right. और इससे हम एम टू की वैल्यू कह सकते हैं will be equal to two m one a divide by a plus g. So ये अपना फाइनल आंसर हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस, uh, हम कह सकते हैं कि option number A, uh, two m a divide by a plus g would be the right answer.